नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दिनेश पवार और आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने agriculture चैनल में जिसका नाम है Panwar Agri Hub. आज हम बात करने वाले हैं एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में जो कि agriculturesupervisor के एग्जाम में आ सकता है और इसके अंदर जनरली स्टूडेंट्स को काफ़ी कन्फ्यूजन भी रहता है। क्वेश्चन है कि राइजोबियम की जो प्रजाति है, स्पीशीज़ है, जो कि राइजोबियम मेलिलोटी और राइजोबियम ट्राइफोली दो हैं, लेकिन ये कौन सी क्रॉप में यूज़ होती है, वो क्या लूसर्न है या फिर बरसीम है? रहता है ना कन्फ्यूजन। अगर नहीं रहता तो बहुत अच्छी बात, लेकिन अगर रहता है तो मेरी ट्रिक ध्यान से सुन लीजिए। बहुत ही सिंपल सी ट्रिक है, करना कुछ नहीं है, बस लूसर्न का और बरसीम का दोनों का साइंटिफिक नेम याद होना चाहिए, है ना। लूसर्न यानी रिजका, जिसे हम कहते हैं मेलीलोटस इंडिका, और बरसीम जो है उसे हम कहते हैं ट्राइफोलियम एलेक्जेंड्रियम, है ना। यही उसके साइंटिफिक नेम है। तो बस यही उसके जो राइजोबियम की स्पीशीज़ है, प्रजाति है, उसके नाम है, है ना। तो रिजका के अंदर, लूसर्न के अंदर हम यूज़ किसका करेंगे, राइजोबियम मेलीलोटी। और अगर यही बरसीम के लिए पूछ लिया जाए तो बरसीम में क्या आ जाएगा, तो हम कहेंगे कि सर बरसीम में आ जाएगा राइजोबियम ट्राइफोली, है ना। बस इतनी सिंपल सी ट्रिक है। ओके, तो I hope आपका कन्फ्यूजन क्लियर हो गया होगा और आगे कभी इसे गलत नहीं करेंगे। और ये क्वेश्चन agriculturesupervisor के लिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये क्वेश्चन ट्वेल्थ बेस का ही है। ऐसे ही इंपॉर्टेंट और अच्छे क्वेश्चंस बिल्कुल शॉर्ट वीडियोस के अंदर आपके लिए लेकर आता रहूँगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you.